खुश नसीब हैं वो जिनको प्रभु श्री राम के प्राण प्रतिष्ठा का निमंत्रण पत्र मिला है और हमारे साथ ACHARya LOKESH जैन जी भी मौजूद हैं, उनको भी निमंत्रण पत्र मिला है, वो कार्यक्रम में शामिल होने के लिए पहुंचे हैं। लोकेश जी, सबसे पहले तो ये बताइए, निमंत्रण पत्र मिलने से आप कितना उत्साहित हैं और क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, राम जी के मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा का निमंत्रण मिलना ये सौभाग्य का विषय होता है हर किसी के लिए, और इस सौभाग्य की घड़ी के अंदर मुझे भी अवसर मिला है तो मैं अहोभाग्य मानता हूं अपना। और ये केवल मैं ही नहीं, मैं देख रहा हूं अयोध्या में पिछले दो दिनों से हर चेहरे पर एक अलग पुलकन है, एक अलग खुशी है, आंखों में एक अलग चमक है। तो सभी आज प्रसन्नचित्त हैं और इसी प्रसन्नता से आइए हम सब मिलकर के भाग लें।
आचार्य जी, आचार्य जी एक बात और, आपने कहा निमंत्रण मिलना सौभाग्य की बात है, लेकिन कुछ लोगों को निमंत्रण मिलने के बाद भी वो इसमें नहीं आ रहे हैं, क्या कहना चाहेंगे उनके लिए?
अरे अरे भैया, हर सभी सभी सौभाग्यशाली नहीं होते हैं, पर मैं तो प्रभु से प्रार्थना करता हूं कि उनके सौभाग्य का भी द्वार खुले और वो भी सौभाग्यशाली बने।
आज लोग गोवा नहीं जा रहे हैं, मनाली नहीं जा रहे हैं, आपने भी अभी जिक्र किया, काशी आ रहे हैं, अयोध्या आ रहे हैं, को लग रहा है युवा की सोच बढ़ रही है, बदल रही है?
नहीं, देखिए, आध्यात्मिक मूल्यों का आने वाली शताब्दी जो है वो आध्यात्मिक मूल्यों की शताब्दी होगी, क्योंकि वहां पर समस्याओं का समाधान है। और जगह जाने से कुछ सुकून मिल सकता है, लेकिन आत्मिक संतुष्टि केवल तीर्थ स्थानों से ही प्राप्त होती है।
बहुत शुक्रिया बात करने के लिए।
धन्यवाद।
हमारे साथ ACHARya LOKESH जैन जी मौजूद थे। अयोध्या से वीडियो जर्नलिस्ट अरविंद कुमार के साथ संदीप खेर, Bharat Samachar.